हर्याना से जुड़ी हर लेटिस्ट अपडेट के लिए घंती बजाएं और सब्सक्राइब करें सच के साथ खबरे बेबाद सीधा रुख कर लेते हैं फतेयबाद के तरफ वहाँ पर इस वक्त मंज पर मौझूद है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी और अब लोगों के बीच वो लोगों का समोधन करते हुए स्टेज पर पहुँच चुके हैं विशेश रुप्से उपस्तित अकाली दल के अध्यक्ष और मेरे बहुत परम मित्र पंजाब के पुर्व उपंगुख्य मंतरी सिमान सुख्वीर जी मंच पर विराजमान सभी वरिष्ट नेतागन इस चुनाओं में भारती जनता पार्टी के सभी उमिदवार और विशाल संख्या में हमें आशिरवात देने के लिए आये हुए मेरे प्यारे भाई और बहनों कि आड़े आये सारे भाईयां और भानाने मेरी राम राम सच्यकाल नुनप्राम यहां सिर्षा के साथ साथ हिसार और दूसरे हिस्सों से भी बड़ी संख्या में साथी आये हैं आप सभी का मैं बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ मेरा सोभाग्य है कि आज गुरुओं और गुरुद्वारों की धर्ति में आप सभी के बीच आने का अउसर मिला है मैं सभी संतों को और सभी गुरुओं को स्रधा पुर्वक नबन करता हूँ भाई और बहनों देश में वोटिंग के पांच चरण हो चुके हैं और अब स्थिती पूरी तरह साफ हो चुकी है देश के आशिरबात से जब 23 मैं को चुनाव के नतीजे आएंगे 23 मैं तक 23 मैं शाम तक पता चल जाएगा फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार कॉंग्रेस हो या फिर उसके महा मिलावटी साथी सभी ने हाथ खड़े कर दिये हैं दिल्ली मैं खीचिडी वाली मजबूर सरकार बनाने के उनके सारे मनसुबे द्वस्त हो गए हैं साथ्यों आपका ये चौकिदार देश को जिताने के लिए भारत को विश्वशक्ति बनाने के लिए दिन रात आपकी सेवा में जुटा है 2014 में जो मजबूर सरकार दिल्ली में आप सब के आशिरवात से मुझे सेवा करने का मुझका मिला उसके कारण ही दुनिया में आज हिंदुस्तान का डंका बज रहा है साथ्यों मुझे बताईए कि कोई राष्ट अपनी रक्षा निती को मजबूत किये बिना भिश्वश सक्ती बन सकता है क्या बन सकता है क्या जो राष्ट अपनी रक्षा नहीं कर पाता क्या दुनिया उसकी बात सुनेगी क्या नए भारत की रक्षा निती क्या हो कॉंग्रेस या दूसरे महा मिलावटी अपनी सभाव में क्या एक बार भी एक बार भी उन्होंने इस विशय में एक भी बात बताई है क्या बताई है क्या बाई और बहनों ये नहीं बताएंगे क्योंकि इनका अतीत ऐसा है कि राष्ट रक्षा पर ये कुछ नहीं बोल पाते है साथियों 2014 से पहले आए दिन पाकिस्तान हमारे जवानों के साथ बरबरता करता था लेकिन केंद्र में बैठी कॉंग्रेस की सरकार सिर्फ और सिरफ बयान देती थी आए दिन आतंग की हमले होते थे लेकिन कॉंग्रेस की कमजोर सरकार सिर्फ और सिरफ बयान देती थी आपने और मैं विशे इस रुप से देश वास्यों को हमेशा आधर पुर्वक्स मरन करता हूँ आपने जो मजबूत सरकार दिलनी में बनाई उसने अपने शुरवीरों के भुजाओं में नई ताकत दे दी उनके हाथ खोल दिये अब हमारे सपूप पाकिस्तान के भीतर आतंकियों के अड़े में गुज़ कर मारते हैं पहली सर्जिकल स्ट्राइक में हम जमीन से गए और जब दूसरा स्ट्राइक किया तो एर स्ट्राइक करके हमने तुश्मनों को गर में घुज़ कर मारा है जो आतंकियों कभी हमें डराते थे वो आज बग करके बैठे हुए है साथियों तमाम आतंकि हमलों का गुनेगार मश्रुद अजहर अब ग्लोबल टेररिस्ट गोशित हो चुका है पाकिस्तान अम्मजबूर है उसके खिलाब कारवाई करने के लिए लेकिन भाई और भेनों याद रखिये अपनी पांच-छे साल की कोशिश करने के बाद भी कॉंग्रेस सरकार जो काम हर्म कर पाए वो नहीं करवा पाए क्यों क्यों नहीं करवा पाए क्योंकि नियत नहीं थी साफ नीती नहीं थी साथियों हर्याना का शाहिद ही कोई ऐसा गर होगा जो अपने बच्चों को देश की सेवा के लिए न भेशता हो यहां की वीर माताएं वीर संतानों को जन्म देती है यहां की वीर माताओं के लिए पूरे हिंदुस्तान को नाज है और इसलिए हर्याना से मैं आज कुछ सीधे सवाल पूछना चाहता हूँ कॉंग्रेस कह रही है कि अगर दिल्ली में उसकार उसकी सरकार मनी अब सपने देखने के लिए तो कौन मना कर सकता है भाई लेकिन चलो वो कह रहे हैं उन्होंने अपने मैनिपेस्टों में लिखा है अपने डकोशला पत्र में लिखा है अगर दिल्ली में उनकी सरकार बनी तो जम्मू कश्मी समेट जो हिंसा वाले इलाके हैं वहां तैनात सैनिकों से उनको जो विशेश अधिकार एक सुरक्षा कवच मिला है फोजियों को कॉंग्रेस ने कहा है आक करके उसको छीन लिया जाएगा यानि जो पत्थर बाज है जो आतंगवाद के समर्थक है उनको खूली छूट देहने का कॉंग्रेस सार्वजनिक रूप से बोल रही है साथियों भारत माता की जय बोलने पर एत्राज जताने वाली कॉंग्रेस अब देश द्रोह का कानून हटाने का भी बादा कर रही है कॉंग्रेस चाहती है कि टुकडे टुकडे गेंग को भारत को गाली देने वालों को तिरंगे का अप्पान करने वालों नक्सल वादियों के समर्थकों को खूली छूट मिले मैं जरा हर्याना के लोगों से पूछना चाहता हूं जिस धर्ती मैं आए दिन जवान मात्र भूमी के लिए शहीद होते हैं देश के लिए मर मिटने वाले लोग जिस धर्ती पर पैदा होते हैं मैं हर्याना से पूछना चाहता हूं मैं आप से पूछना चाहता हूं क्या कॉंग्रेस के ये बादे ये आपको मंजूर है आपको मंजूर है आपको मंजूर है भाई और भेनों हमारे घरों के जो बच्चे फोज में जाते हैं जो अर्थसाइनिक बलों में जाते हैं पुलीस में जाते हैं उनको कॉंग्रेस और उसके साथ ही किस नजर से देखते हैं जब आप सुनोगे तो आपका गुसा सात्वा आसमान पर जाएगा मैं बताता हूं इतना गुसा आएगा क्योंकि ये ऐसी भाषा बोलते हैं बोलते हैं इतना नहीं वो इन चीजों को मानते हैं मैं उनके एक मुख्यमंत्री का बयान सुना बताता हूं आपके करना तक मैं कॉंग्रेस एक सरकार चलाती है उस सरकार के मुख्यमंत्री जिस मुख्यमंत्री के पिताजी कुछ समय के लिए देश के प्रधानमंत्री भी थे उस मुख्यमंत्री ने एक बयान दिया बहुत गंबीर बयान इस एक बयान के कारान आने वाले सो साल तक देश कॉंग्रेस को स्विकार नहीं कर सकती है ऐसा बयान दिया है उन्होंने कहा है कि जिन युवकों को सुनिए जरा जिन युवकों को दो वक्त खाने के लिए रोटी नहीं मिलती है जो भूके होते है वो पेड बरने के लिए सेना में जाते है भाइयो बेहनों ये सुनकर क्या आपको गुस्वाया क्या नहीं आया आपको गुस्वाया क्या नहीं आया आप मुझे बताईए माइताय बहने भाईयों बहनों नवजवानों बताईए क्या मेरे हर्याना का नवजवान मेरे पंजाब का वीर पुत्र मेरे हिमाचल के नवजवान सेना में इसलिए जाते है कि उनको खाने के लिए दो वक्ती रोटी नहीं मिलती अरे शर्म आनी चाहिए कॉंग्रेस के लोगों आप जिस सरकार को चलाते हो वहां का मुख्यमंत्री इस प्रकार से मेरे देश के वीरों का पान करता है जो दुश्मन से देश की रक्षा करते है जो माभारती के मान सम्मान के लिए जान की बाजी लगाते थे उन वीरों के बारे में कॉंग्रेस और उसके साती इस प्रकार से सोचें इससे बड़ा देश का अपमान क्या हुसकता है इतना ही नहीं यह कॉंग्रेस पार्टी हमारे देश के सेनाजक्ष को पब्लिक लिए कहते हैं यह तो गली का गुंडा है हमारे वायू से नाध्यक्ष उनको कहते हैं कि जूठा है ऐसा बोलकर कॉंग्रेस के नेता अपनी सच्चाई भाईयो भेनो वो बेनकाब हो चुके हैं कि इस प्रकार के लोग हैं साथियों इस चुनाव में आपको और उसके साथियों को इस मानसिक्ता की भी सजाद देनी है भाईयो और बेनों कॉंग्रेस कैसे देश्टी रख्षा करने वालों को दोखा देती हैं वो भी आपको याद दिलाता हूं कॉंग्रेस ने आपसे वादा किया था कि वो बन रैंक बन पेंशन लागो करेंगे ये वादा करते करते उसने 40 सान निकाल दिये 4 दसक निकाल दिये जब देश के जवानों ने उनके परिवारों ने दबाव बनाया तो 2013-14 में चुनाव के पहले पहले जो एक अंतरिम बजेट आया उस बजेट में उन्होंने 500 करोड रुपिया रखा बजेट में कागेट पे लिखा और कह दिया कॉंग्रेस ने 4 दोल फिटने लगे उनके नामलार पूर्वसैनिकों के सम्मेलन करकर के मालाय पहनने लगे और कहने लगे हमने बन रेंग पेंशन बाड़ को लागो कर दिया बाईव बहनों यह कितना बड़ा दोखा था उन्होंने पान सो करो रुपया दिया कितना जूट बोलने की इनकी तांकत है वो देश की जनता को कितना मुर्ख मानते हैं और देश के जवान जो इमानदारी से मां भारती के लिए मरना यही उसको सिखाया गया है आप उसके पिठ में छुरा भूंकते हो आप उसके आँखों में धूल जूंकते हो भायो बैनो है आप सिर्फ पान्सो करोड दे करके बाते करने वाले लोग और वो भी कागज पर बजेट मैं से तो कहीं निकला नहीं एक नया फैसा नहीं निकला हम आए हमने वादा किया था हम बन रेंग वन पेंशन लाकू करेंगे मैंने सारी फाइले निकाले कागज निकाले मैंने का भाई 500 करोड रुपिया है इस बार ले दीजिए जब हिसाब किताब लगाया कि बॉन रेंग बन पेंशन के लिए जब हमने लागू किया तो अब तक 35,000 करोड रुपिया सेना के परिवारों में हमने पहुचाया कहां 500 करोड का जूठा बादा और कहां 35,000 करोड रुपिये दे दिये उनके खाते में जमा हो गए यह कितना जूठ बोलते हैं और देश की भोली भाली जतना ने इनके जूठ को सचमान करके आखे बंग करके उनके थेले बर दिये और उसी के कारण आज देश को रोने की नौबत आईए बाईयों साथियों देश की रक्षा कमरेवालों से जूठ बोलने उन्हें सम्मान न देने की इसी कॉंग्रेसी सोच के चलते साथ दसक तक हमारे देश में नेशनल वार मेमोरियल भी नहीं बना हमारे देश के जबान कहते रहें कि आजहादी के बाद हमारे वीरों ने इतना बलिदान दिया है उनका एक नेशनल वार मेमोरियल होना चाहिए अपने परिवार के तो हर गली मुहले में अपने समारक खड़े कर दिये देश की तीजोरी के अर्बो खर्बो खर्च कर दिये लेकिन देश के लिए मरने वाले जबानों के लिए कोई नेशनल वार मेमोरियल नहीं जो काम सत्तर साल तक नहीं हुआ ये काम आपके चौकेदार ने कर दिया और मेरा तो हर्याना से आगरा है जिन जिन गाउं में आजादी के बाद जो भी शहीद हुए है उनके परिवार जनों को ले करके उस गाउं के लोगों ने नेशनल वार मेमोरियल पर जाना चाहिए और अपने गाउं के जो वीर शहीद है उसके नाम के सामने एक फूल चड़ा कर आपको भी आना चाहिए ये मेरी हर्याना पंजाब और हिमाचल के लोगों से विशेश प्रांचला है क्योंकि ये इलाका है जिसने देश के लिए बहुत बलिदान दिये है बाई जो बेहनों और एक बाद कभी कभी हम लोग मानसिक अवस्ता के खारण ये जो पुलिस के जमान खड़े हैं ना उनको अप्मानित करते हैं उनको निच्चा दिखाते हैं उनको बुरा बला कहते हैं सिनेमे वाले भी सिनेमा बनाएंगे तो पुलिस वाले को सबसे बंदा बताते हैं इतना देश का नुक्षान हुआ है और एक सबते कभी बाहर नहीं आया मुझे इसकी बड़ी बड़ा दर्द होता था और इसलिए मैंने लाल के लिए एक बार बोल दिया था आप जान करके हरान हो जाएंगे कभी कभी हमें पुलिस वालों से भीड़ जाते हैं लेकिन कभी सोचा है थंड हो पुलिस वाला खड़ा है कितनी ही गर्मी हो पुलिस वाला खड़ा है राखी का तोहार है, पुलिस वाला खड़ा है, गर में शादी ब्या है, वो ड्यूटी पे गया हुआ है हम इन जीजों को ध्यानी नहीं देते हैं, इससे भी बढ़कर हम सामान्य लोगों की रोज मरा की जिन्दगी बचाने के लिए हमारा मोबाइल फोन चोरी हो जाए, तो हम तो जाके सोजाते हैं, वो बेचाना जाकर करके मोबाइल फोन कैसे वापिस लाओ, इसके लिए दोड़ा धुप करता है, हमारी रक्षा के लिए आजादी के बास बेच के पुलिस जवानों ने 33,000 पुलिस शहीद हुए, 33,000 यह अकड़ा छोटा नहीं है, 33,000 पुलिस वाले शहीद हुए, वो कहते रहे, के एक नेशनल पुलिस मेमोरियल बनना चाहिए, यह कॉंगरेस लोगों ने, इनके महा मिलावटियों ने, पुलि लेकिन उनको सम्मान नहीं दिया, यह काम भी इस चौकेदार ने किया है, पुलिसों का मान सम्मान बढ़ाने के लिए, मैं पुरी ताकत से लगा हुआ है, और उसके लिए मैं हर्यारा के लोगों को कहूंगा, कि आपके ख्षेत्र के भी, आज हदी के बाद कई पुलिस जव सम्मान सहीद हुए है, आपने जाना चाहिए, जा करके उन पुलिस के परिवारों को आपने जूर एक फुल चड़ा के आना चाहिए भाईयों, भाईयों, बैनों, कॉंग्रेस को ना तो जवानों के सम्मान की फिकर है, और कभी रही, और ना ही किसानों के सम्मान की, इन्हो उने तो किसानों की जमीन पर भी ब्रस्टा चार की खेती की है सबूत देश के सामने है सबूत हर्याना के सामने है हर्याना और दिल्ली में जब भी कांग्रेस की सरकार थी तब कैसे कोडियों के भाव पर किसानों की जमीन हत्याने का खेल खेला गया आप सभी जानते हैं आप सभी के असिरवाद से किसानों को लूटने वालों को ये चौकिदार कोड तक ले गया है जमानत के लिए चक्कर काट रहे हैं इडी के दब्तर के जूते गस रहे हैं जी वह बांते थे हम तो शैंसा है हमको कोई हाथ नहीं लगा सकता अरब पीडा हो रही है एक चौकिदार एक चाहे वाला अब परेशान है भाईयो भणा जेल के दरवाजे तक तो ले गया हूँ इस बार आसिरवाद दीजिए आने वाले पांच साल के अंदर अंदर कर दूंगा जी आप क्या सिर्वाद चाहिए बस देश को जिनोंने लूटा है उनको लोटाना ही पड़ेगा साथियों बाजपा की सरकार देश के किसान के लिए देश के जवान के सम्मान के लिए समर्पीफ है किसानों के हक के लिए आवाज उठाने वाले भारत की किर्शिनिती और अपनी चाप छोड़ने वाले सर छोटु राम जी की वव्य पतिमा का नावन करने का सवबाग्या मुझे कुछ महिने पहले ही मिला था साथियों लेकिन यहां इसी धर्ती से कुछ हपते पहले सार्वजनिक मन से एगनेता ने कहा कि जो भी देश के गद्दार है उन्हें अंग्रे जोने सर की उभाती दी थी भाई यो बहनो उसके बाद उनके एक और बड़े नेता ने इसका सबर्थन किया क्या मेरे हर्याना के लोग सर छोटु राम के इस अप्मान को परदास करेंगे सर छोटु राम के इस अप्मान को परदास करेंगे सर छोटुराम के सब्पान को बता हम अब सुकार करेंगे क्या अरे सर छोटुराम जैसे हमारे नायकों के आसिरवाद से ही हम 2022 तक किसानों की आय दो गुना करने का संकल्प पुरा करने वाले पी-एम किसान सनमान निधी से छोटे किसानों के बैंक खाते तक सीधी मदद पहुंचने शुरू हो चुकी है हमने ये संकल्प लिया है कि 23 मएं को जब चुनाव के नतीज़ आएंगे जब फिर एक बार जब फिर एक बार फिर एक बार तब हरियाना के हर किसान परिवार के खाते में हर वार्ष साल में तीन बार सीधी मदद पहुंचेगी इतना ही नहीं जो छोटे किसान है खेत मदूर है छोटे दुकांदार है उनको साट साल के बाद नियमित पैंशन मी मिलेगी साथियों किसान की खेती पर लागत कम हो इसके लिए बंडारन की एक बहुत बड़ी ववस्ता हम खड़ी करने वाले है गाउं के पास ही किसान अपनी उपाज का बंडारन कर पाएं इसके लिए ग्राम बंडारन योजना पर विस्तार से काम किया जाएगा अन्न दाता अब उर्जा दाता भी बने इसके लिए डीजल पंपों को सोलार एनर्जी से चलने वाले सोर पंपों में बदलने का व्यापग अभियान हमने छेड़ा है भाई और बैनों एक तरफ किसानों के हितों के लिए जहां हम पुरी इमानदारी से काम कर रहे हैं वही कॉंगरेस ने जूट और दुखे की नीती अपना रखी है कर्ज माफी के नाम पर उसने राजस्तान में मद्द प्रदेश में किसानों के साथ कैसे चलावा किया कैसे उनको चला है अब इसकी चर्चा हर तरफ हो रही है वही स्तिती ये है कि किसानों को कॉर्ट से नौटिस मिल रहे हैं और उन्हें जील जाने की नौपत आ गई है साथियों जब बजूद खत्रे में पढ़ जाता है तब जूट प्रपंच और सबाज में बटवारे का खेल ये कॉंग्रेस का पुरानी आदत है कॉंग्रेस के राज में समाज का कोई भी वर्ग सुरक्षित नहीं है कॉंग्रेस नहीं की बात करती है लेकिन यहां आपने खुद देखा है कि दलीत वर्ग से आने वाले अपने अधिक्ष तक को वह इंसाप नहीं दिला पाईए साथियों कॉंग्रेस की एक और करतूत के बारे में यहां के युवास साथियों को जानना जरूरी है 1994 में दिल्ली हरियाना पंजाब सही देश के अलग-अलग हिस्सों में हमारों हजारों सीख बहन भाई छोटे-छोटे बच्चों को कॉंग्रेस परिवार और उसके दर्यबारियों के इसहारों पर हट्या की गई बेर रमे से उनको माना गया 34 सानों तक दरजन पर आयों को बने लेकिन सीखों को इंसाफ नहीं मिला आपके इस चौकेदार ने सीख समाच से देश से चौरेशी के गुनेगारों को सजा दे लेने का बादा किया था मुझे संतोस है कि सीखों के गुनेगारों को फांसी और उम्र के मिलने का सिलसिला सुरू हो चुका है लेकिन ये बेशर्म कॉंग्रेस उन लोगों को आज भी इनाम दे रही है जो उस पाप में हिस्तेदार रहे है सीख दंगों में जिस पर सवाल उठे हो उसे मद्द प्रदेश का मुख्यमंत्री बना कर कॉंग्रेस ने साप कर दिया है कि उसे आपकी भावनों की कोई परवा नहीं है भाई योड बेनों कॉंग्रेस का इतिहास ही आपकी भावनों को नजर नाज करने का है करना वरना कोई वज़ा नहीं थी कि आज हमारा परवित्रस्तान हमारे करतारपूर साहिब आज पाकिस्तान में है बटमारे के समय थोड़ा भी जोर लगाया जाता तो करतारपूर साहिब आज भारत की धरती में होते मैं अपने अपने इन गुरू के दर्शन के लिए सीमा पार करने का और आने जाने का भाईयो भेनो एक सिल्चला कैसे सुरू हो हम आगे बड़े हैं भाईयो भेनो कॉंग्रेस के जन्याय को सुधारना मुश्टिल है लेकिन हमारी सरकार प्रेहास कर रही हैं कि करतारपूर का दर्शन करने जो वक्त जाते हैं उन्हें तकलीफ ना हो इसके लिए करतारपूर साभ करेडर विक्षित किया रहा है साथियों सबको सुरक्षा सबको सम्मान यह हमारा प्रान है बिते पांच वर्सों में गरीब हो दलीत हो बंचित हो पीडित हो हर वर्क के लिए हमने काम लए ऐसी अलेज सुविधाय पहुचाई है यही कारण है कि सबायत के हर वर्क का मुझे बरपूर साथ और सयोग मिला है विसे इस तोर पर जो साप सभाई के काम से जुड़े मेरे साथी हैं उनके सयोग के बिना स्वच्छ भारत अभ्यान जैसा मीज़न इतना सिफल नहीं ह पाता मुझे बताया गया है कि हमनोलाल जी ने हर्याना में जो बड़ती अब्यान शुरू किया था वो भी बहुत सफल रहा है जहां पहले हर भरती में गोटाले हो जाते हो वहां इतनी पारदर्सिता के साथ इमान दारी के साथ हर्याना के नवजवानों को नोकरियां देना हर्याना की सरकार मनोर लालची की सरकार भाजपा की सरकार अनेक अनेक साधुवात के अधिकारी है साथियों एक मजबूत भारत के लिए एक सम्रद भारत के लिए आपको हर्याना की सभी सीटों पर कमल खिलाना है आपका एक एक वोट मोधी के खाते में आएगा दिल्ली में एक मजबूत सरकार बनेगी पुरन बहुमत की सरकार बनेगी तो मुझे भी आपकी सेवा के लिए खुलकर काम करने का अवसर मिलेगा एक बार फिर आप सभी का इतनी बड़ी तादाद में आकर के हम सब को हाशिरवाद दे ले के लिए मैं रिदे से आपका अभार वेक्त करता हूँ मेरे साथ पूरी ताकत से बोलिए भारत माता की दोनों हाथ उपर करके मुठी बंद करके पूरी ताकत से बोलना है भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्वाद पत्राइब को कि भारत माता की झाले की बहुत बहुत है चुछ टारत माता की बहुत है नहीं नहीं जुछ है ऑले है ऑले की बहुत है पन्वाद